राम और कृष्ण का नाम लेना सांप्रदायिकता नहीं है। ये एक फैशन बनाया वामपंथियों ने और कथित प्रगतिशील लिबरल्स ने कि श्री राम का नाम, कृष्ण का नाम, शिव का नाम ये सांप्रदायिक है। लेकिन समाजवादी पार्टी की सरकार में तो उत्तर प्रदेश में कहीं बिजली थी ही नहीं। लोग बताते थे कि केवल इटावा में है और रामपुर में है, कुछ दो तीन जिलों में ही बिजली थी। आदर्श राजनीतिक कार्यकर्ता अच्छे काम करता है, क्वालिटी वाले काम करता है, लेकिन संतुष्ट कभी नहीं होता।
आज आप हम बात करने जा रहे हैं उत्तर प्रदेश के विधानसभा अध्यक्ष श्री हृदयानंद दीक्षित, जो राष्ट्रीय लेखक, विचारक और स्तंभकार हैं, चिंतन करते हैं और खासकर वैदिक ज्ञान को आज के समाज में सापेक्ष में बताने का अपने सरल शब्दों में वो जाने जाते हैं। तो उनसे बात करेंगे कि वर्तमान में जो राजनीति है उत्तर प्रदेश की, उससे संबंधित कुछ सवाल। इस समय चुनाव चल रहा है उत्तर प्रदेश 2022 का, आरएलडी और सपा का गठबंधन हुआ है, उससे कितना फर्क पड़ेगा भारतीय जनता पार्टी को?
भारतीय जनता पार्टी 24 घंटे काम करने वाली राजनीतिक पार्टी है। इसके कार्यकर्ता केवल चुनाव में ही काम नहीं करते, बारहों महीने लगातार पार्टी का विचार, पार्टी का संस्कार, पार्टी की नीति, पार्टी की रीति, इसको आम जनता में ले जाते हैं और आम जनता का राजनीतिक शिक्षण भी करते हैं।
और इस समय जो चुनाव चल रहा है, पहले चरण का मतदान हो गया है, कई सारे वादे पार्टियाँ कर रही हैं, कोई फ्री स्कूटी देने की बात कर रहा है, महिलाओं को फ्री यात्राएँ कराने की बात हो रही है, ऐसे करके बिजली फ्री देने की बात हो रही है तीन सौ यूनिट। उसी में भाजपा सरकार ने भी कहा है कि किसानों को टिब्बल का फ्री करेंगे। तो ये कितना हितकर है राष्ट्रीय स्तर पर और प्रादेशिक स्तर पर?
भारत में जनतंत्र है और जनतंत्र में सभी दलों को अपना अपना घोषणा पत्र, अपना अपना आश्वासन, संकल्प पत्र जारी करने का अधिकार है। सभी दल आम जनता में अपना प्रभाव बढ़ाने के लिए तमाम तरह की घोषणाएँ करते हैं। उन घोषणाओं में अनेक ऐसी भी होती हैं जिन पर शंका उठाई जा सकती है, लेकिन ये प्रत्येक दल अपनी अपनी घोषणाओं के बारे में स्वयं जिम्मेदार होता है और आम जनता के बीच में उसी के आधार पर वोट माँगता है। हम समझते हैं कि घोषणा पत्र पढ़े जाने चाहिए और आम जनता को घोषणा पत्र के बिंदुओं पर विचार करना चाहिए। भारतीय जनता पार्टी ने अभी तीन दिन पहले अपना संकल्प पत्र जारी किया है। तो जैसे किसानों के लिए सिंचाई माफ़ कर दी गई, तो कृषि कार्य में ये कठिनाई किसानों के सामने रहती रही है कि कृषि में उत्पादन लागत ज़्यादा है और जो कृषि जिन्सों का मूल्य है उत्पादन लागत की तुलना में उतना अच्छा नहीं होता। तो ये सिंचाई निःशुल्क मिलने से उत्पादन लागत घटेगी। इसी प्रकार खाद और बिजली ऐसे और तमाम उपाय हैं।
बिजली की अगर बात करें तो विपक्षी पार्टी जो सबसे प्रबल दावेदार है उत्तर प्रदेश के लिए समाजवादी, उन्होंने कहा कि हमारी सरकार आई तो हम तीन सौ यूनिट बिजली फ्री देंगे, किसानों को खाद की बोरियाँ फ्री देंगे।
मैंने पहले ही कहा कि घोषणा पत्र जारी करना, घोषणाएँ करना ये बेजा नहीं है, लेकिन समाजवादी पार्टी की सरकार में तो उत्तर प्रदेश में कहीं बिजली थी ही नहीं। लोग बताते थे कि केवल इटावा में है और रामपुर में है, कुछ दो तीन जिलों में ही बिजली थी। प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी ने अपना संकल्प क्रियान्वित किया और सभी जो देश के सभी गाँव हैं वहाँ तक बिजली पहुँचाने का काम किया और ये अपने आप में इतिहास है। उत्तर प्रदेश की सरकार ने माननीय योगी जी के नेतृत्व में विद्युत उत्पादन, पारेषण और वितरण तीनों क्षेत्रों में बहुत उन्नति की और गरीबों को बिजली देने की योजना, इसका शुभारंभ उन्होंने हमारे उन्नाव, हमारे क्षेत्र से ही मुख्यमंत्री ने स्वयं जाकर किया था। अब बिजली प्रत्येक घर में है और पूरा उत्तर प्रदेश जगमगा रहा है।
आपने अपने नौ ग्राह जनपद की बात की तो वहाँ का जो चुनावी समीकरण है, खासकर आपके गृह क्षेत्र मतलब पूर्वा विधानसभा जो है, वहाँ पर अभी कमल नहीं खिला है, तो इस बार क्या माहौल है पूर्वा का और उन्नाव का?
पूरे उन्नाव में छः सीटें हैं और मैं दौरे पर भी जा रहा हूँ, कल पूर्वा क्षेत्र में रहूँगा। उन्नाव की सभी सीटें भारतीय जनता पार्टी जीत रही है, जीतेगी।
आप चूँकि विधानसभा अध्यक्ष हैं, अपने कार्यकाल को अगर आप देखें अन्य के सापेक्ष में तो कहाँ पाते हैं, कितना संतुष्ट हैं, कितना अच्छा रहा आपका अनुभव?
एक आदर्श राजनीतिक कार्यकर्ता अच्छे काम करता है, क्वालिटी वाले काम करता है, लेकिन संतुष्ट कभी नहीं होता। हम अपने क्षेत्र की उन्नति से, क्षेत्र के विकास से बहुत काम हमने किया है, तो उस काम में और तमाम काम हम करना चाहते थे, बीच में कोरोना आ गया तो इसलिए हम तमाम काम छूट गए हमसे। तो हम जितना काम कर सके हैं उसको लेकर संतुष्ट हैं, जो छूट गया उसको लेकर थोड़ा असंतुष्ट भी हैं।
आप आप लेखक भी हैं चूँकि, तो कई जैसे घोषणाएँ पत्र बनते हैं, इनमें सब होता है, तो क्या इसमें न्याय संबंधित भी नहीं होने चाहिए कि हमारी सरकार आई तो हम इतना बहुत टाइम बाउंड देंगे कि इसमें ऐसे केस सॉल्व होंगे, ऐसा करके कुछ, चूँकि न्यायपालिका है उसको लेकर काफ़ी उपाय हुई। अभी मुख्यमंत्री जी के सर गोरखपुर में निषाद जी ने एक व्यक्ति का जो है गोली मार दी मार दी उन्होंने, अपनी उनकी लड़की का रेप हुआ था उसके समय।
ये प्रश्न स्पष्ट नहीं हुआ आपका।
हमारा कहने का मतलब है कि जो न्यायपालिका है उसमें समय बहुत लंबा लग रहा है, जिसके कारण आम जनमानस में काफ़ी हताशा महसूस होती है। कई बार ऐसे प्रकरण सामने आते हैं। उसी का एक उदाहरण है गोरखपुर में मुख्यमंत्री जी के यहाँ क्षेत्र में एक निषाद जी ने, जो भगवत निषाद ने उनकी लड़की का जिसने बलात्कार किया था उसका उन्होंने गोली मार दी वहीं पे।
उस घटना को तो हम अखबारों से ही जान पाए हैं। जहाँ तक मुकदमों में देरी का प्रश्न है, इसके कई कारण हैं और एक कारण नहीं है और उनका संबंध राज्य सरकार के चुनावी अभियान से नहीं होता। इसलिए आप देखते होंगे कि किसी भी पार्टी द्वारा अदालतों में मुकदमे जल्दी जल्दी निपटाए जाएँगे, ऐसा किसी ने नहीं कहा। वो न्यायपालिका की अलग धारा है और उसमें जहाँ जहाँ सरकार का योग होता है, केंद्र का, वहाँ वहाँ सरकार सहयोग भी कर रही है और हम लोग आशावादी हो सकते हैं कि आगे ये ठीक होगा।
आप भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो उनका एक सबसे बड़ा मुद्दा रहा है राम राम मंदिर को लेकर, वो तो इस बार सॉल्व हो गया। आगे के लिए योगी जी ने कह दिया कि हम आएँगे तो मथुरा भी बनाएँगे, हमें दम है, तो फिर से वही सांप्रदायिक बात, ये कैसा है मामला?
राम और कृष्ण का नाम लेना सांप्रदायिकता नहीं है। ये एक फैशन बनाया वामपंथियों ने और कथित प्रगतिशील लिबरल्स ने कि श्री राम का नाम, कृष्ण का नाम, शिव का नाम ये सांप्रदायिक है। राम, कृष्ण और शिव भारत के लोगों का स्वप्न है। तीन महान स्वप्न डॉक्टर लोहिया ने कहा था। तो उनका नाम लेना, उनके नाम के आधार पर संस्थाएँ बनाना, उनके नाम के आधार पर प्रतीक और प्रतिमाएँ गढ़ना, ये सांप्रदायिकता नहीं है। और माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो मथुरा के लिए कहा है, तो वहाँ पर ब्रज विकास परिषद नाम की संस्था माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में बनी है और अनेक योजनाएँ अरबों रुपए की वहाँ जा रही हैं, बहुत स्वीकृत हो गई, बहुत स्वीकृत होने की प्रत्याशा में। तो वहाँ के परिसर को, वहाँ के पूरे मैदान को विकसित करना और तीर्थ का आनंद आए ऐसा काम करना, ये तो स्वागत योग्य है।
इस बार जो विशेष मुद्दे हैं, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी जी ने उछाले हो, उनका कहना है कि हमने कानून कानून का राज लाए हैं और आगे भी उसको कायम रखेंगे और बेहतर करेंगे, जबकि सपा का कहना है कि जो मुख्यमंत्री जी हैं वो कहते हैं कि हम ठोक देंगे, गर्मी शांत कर देंगे, ऐसे शब्दों को कहते हैं कि ये तो ये क्या है।
अब जो विपक्षी दल है उसको अपने ढंग से कहने का अधिकार है और जो सत्ता दल है तो उसने तमाम काम किए हैं इन पाँच वर्ष की अवधि में। तो काम लेकर के हम जनता में जा रहे हैं और वह आरोप लेकर जनता में जा रहे हैं। तो
एक बड़ा मुद्दा ये भी उठा आवारा पशुओं को लेकर। कई बार मुख्यमंत्री जी ने सार्वजनिक तौर पे कहा कि इसकी समस्याओं का समाधान कर दिया गया है, अगर समाधान हुआ तो फिर ये इतना बड़ा मुद्दा कैसे बना?
कुछ हिस्से का कर दिया गया है, एक हिस्सा बड़ा किए जाने के लिए शेष है। ये समस्या वास्तव में है गाँव में और इस समस्या का समाधान किया जाएगा।
महँगाई भी एक बड़ा मुद्दा हमेशा से रहा है, इस बार भी है। विपक्षियों का कहना है कि जो साढ़े तीन सौ रुपये का, चार सौ रुपये का सिलेंडर था वो हज़ार रुपये पहुँच गया है, पेट्रोल के दाम आसमान छू रहे हैं, तो उसके क्षेत्र में कितना काम हुआ है और क्या किया जा सकता है?
महँगाई रोकने की दृष्टि से केंद्र की माननीय मोदी जी की सरकार काफ़ी सक्रिय है और ये सीधे सीधे वहीं का मामला है। और हम नहीं समझते कि जिस तरह की निंदा की जा रही महँगाई को लेकर, वैसी महँगाई बढ़ी नहीं है।
आपकी राजनीतिक सक्रियता आगे कितनी रहेगी? चूँकि आपने एक वक्तव्य दिया था जिसमें बताया था कि आपने जो संगठन के और राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं या अमित शाह जी हैं, उनसे आपने वार्ता की थी कि आगे के लिए कार्य आपको निर्देशित किया जाए, तो क्या ऐसा कुछ अभी निर्देश मिला है?
अब काम तो शुरू कर दिए हैं पार्टी का। कल आपके क्षेत्र में रहेंगे पुरवा में, फिर बांगरमऊ जाएँगे, फिर उन्नाव शहर में हो चुका कार्यक्रम, भगवान नगर जाएँगे। और अगर कहीं कोई विधायक हमसे कहेगा कि आप हमारे क्षेत्र में आइए तो मैं वहाँ भी जाऊँगा। पार्टी का इस समय चुनाव के समय तो यही मुख्य काम है।
एक और प्रदेश में जो है विपक्षी दलों ने एक मुद्दा बनाया कि ब्राह्मण विरोधी योगी जी, ब्राह्मण विरोधी भाजपा, जबकि भाजपा ने आपको विधानसभा अध्यक्ष बनाया, आप बड़े ब्राह्मण नेता के तौर पर और विद्वान के तौर पर जाने जाते हैं, तो आप इस मुद्दे को कहाँ देखते हैं, कितना इसमें सच्चाई है?
ये अपने आप में बहुत व्यवस्थित झूठ है और किसी सरकार को यादव विरोधी कहना, ब्राह्मण विरोधी कहना, कुर्मी विरोधी कहना, ये कोई तर्क नहीं हुआ। चुनाव में तो जन समस्याओं के मुद्दे आने चाहिए, उस पर बहस होनी चाहिए और सभी दल बताएँ कि क्या क्या करने वाले हैं।
हमारे साथ बात कर रहे थे उत्तर प्रदेश के वर्तमान विधानसभा अध्यक्ष। उन्होंने अपने तरीके से सवालों के जवाब दिए और सरकार और उनके भारतीय जनता पार्टी के द्वारा किए कार्य कार्यों को उन्होंने गिनाया। आप बने रहिए वीडियो जर्नलिस्ट पीयूष पांडे के साथ प्रशांत वाजपेयी, लखनऊ।